तो दोस्तों, ये वाली जो वीडियो है, ये दरअसल होली की वीडियो है। इस वीडियो को मैं होली में ही डालने वाला था, होली के पहले ही, लेकिन दरअसल मैं किसी काम में मैं थोड़ा बिजी हो चुका था, जिसकी वजह से मैं इस वीडियो को नहीं डाल पाया था और ये वीडियो आधी ही कंप्लीट थी, उस वक्त पूरी तरीके से कंप्लीट भी नहीं थी, तो आधा मैंने वीडियो को बाद में अब जाके कंप्लीट किया है। तो दोस्तों, मैं किसी काम में बिजी हो जाने के कारण मैं काम को नहीं कर पा रहा था, वीडियो नहीं बना पा रहा था, जिस वजह से ये वीडियो आने में थोड़ी लेट हो गई है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि इस वीडियो में मैं बनाने वाला क्या हूँ। तो दोस्तों, आप लोगों ने होली की पिचकारी तो देखी होगी, जो कलर वाली, जो वाटर वाली पिचकारी होती है, लेकिन जो जो अबीर होता है उसकी आप लोगों ने पिचकारी काफ़ी कम देखी होगी और उसकी जो पिचकारी आती है वो हवा वाली पिचकारी होती है, वो काफ़ी ज़्यादा महंगी होती है। लेकिन इस पिचकारी को मैं घर पे ही बिल्कुल आसान तरीके से बनाना सिखाऊंगा। तो आइडिया ये है कि जो इलेक्ट्रिक वाली जो blower machine होती है, आप लोग को पता होगा, जो इलेक्ट्रिक वाली blower machine होती है, अगर हम उसी में एक साइड में होल, एक साइड में जो जहाँ से वो हवा को खींचता है, अगर उस साइड में हम एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल लगा दें या फिर कोई ऐसी चीज़ लगा दे जिसमें हम अबीर भर सके, और उसके बाद हम उसमें अबीर भर के यदि उस मशीन को चलाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा तेज़ रफ्तार के साथ छोड़ता है, वो आगे अबीर को निकालता है और ये काफ़ी ज़्यादा फोर्स के साथ निकलता है। और मुझे नहीं लगता कि इससे सस्ती और अच्छी आपको कोई भी अबीर वाली पिचकारी मिलेगी मार्केट में। ये मशीन को, ये लोकल मशीन है, ब्लोइंग मशीन, इसे मैंने मार्केट से सिर्फ आठ सौ रुपये का ख़रीदा है और काफ़ी ज़्यादा रफ्तार के साथ ये चलता है। आप भी इसे ब्लोइंग मशीन, आप भी इसे अबीर मशीन की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। ये काफ़ी कम दाम में आपकी काफ़ी ज़्यादा पैसे बचाएगी, लेकिन ये इलेक्ट्रिक से चलेगी। तो दोस्तों, अभी मैं क्या करने वाला हूँ, मैं इसी मशीन को बैटरी की सहायता से बनाने की कोशिश करूँगा और देखता हूँ कि वो कितना ज़्यादा सक्सेसफुल होता है, वो कितना ज़्यादा पावरफुल होता है। हो सकता है वो इस मशीन से ज़्यादा सक्सेसफुल ना हो, इतनी अच्छी भी ना हो, हो सकता है वो बहुत बेकार मशीन हो, लेकिन बनाना मेरा काम है, एक्सपेरिमेंट करना मेरा काम है, इसीलिए मैं उसे बना करके देखूंगा कि अगर इस मशीन को बैटरी से बनाया जाए तो ये मशीन कैसा काम करती है। तो चलिए दोस्तों, इसी, इस वीडियो में हम इसी एक्सपेरिमेंट को करने वाले हैं कि इस मशीन को हम बैटरी से बना करके देखेंगे और फिर देखते हैं कि इसके कंपेयर में वो कैसा काम करती है और वो वाकई में काम लायक है या नहीं। दोनों को मैं आप लोग को बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी फटाक से वीडियो को शुरू करते हैं और एक्सपेरिमेंट को करके देखते हैं कि ये मशीन हमारी बनने के बाद किस तरीके से काम करती है।
तो दोस्तों, इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये जो गोल वाला है, ये मैंने सिक्स इंच की जो पाइप होती है उसको मैंने कुछ इस तरीके से कट कर दिया है, कुछ इतना बड़ा सा। तो ये वो वाली जो पानी वाली जो पाइप होती है, पीवीसी पाइप, वो है। यहाँ पे मैंने एक आर एस सात सौ पचहत्तर डी सी मोटर लिया है और ये दो ऊपर नीचे मैं जो इसको कवर करने के लिए लगा रहा हूँ, ये ए सी पी बोर्ड है। तो इसे मैंने पहले से ही गोल करके नाप करके काट करके रखा है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए। और यहाँ पे मैंने मोटर के साइज़ का नाप लेकर के पहले से ही यहाँ पे होल कर दिया है ताकि मैं मोटर को इसके ऊपर फिट कर सकूँ। तो चलो सबसे पहले मैं मोटर को इसके ऊपर यहाँ पे पेचकस की मदद से कस दे रहा हूँ, जिससे कि मोटर इसके ऊपर फिट हो जाएगी।
उसके बाद इसे हमें कुछ इस तरीके से दोनों तरफ़ से लगा देना है। तो इसको लगाने से पहले हमको यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पे मैंने एक पीवीसी पाइप की एक सीट ले ली है और इसको मैं कुछ इस तरीके से गोल सा एक निशान लगा दे रहा हूँ और यहाँ पे मैं एक सेंटर मार्किंग कर दे रहा हूँ और इसके बाद इस, इसको हमें कट करके निकाल देना है। तो चलो सबसे पहले यहाँ पे मैंने इसे कट कर दिया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो और सेंटर मार्किंग अभी भी लगी हुई है और जहाँ जहाँ पे मैंने सेंटर मार्किंग लगाया वहाँ पे मैं इस तरीके से कुछ होल कर देना है और होल कर देने के बाद इस मोटर के शाफ्ट में हम इस तरीके से इसे लगा देंगे। तो इसे हमें नीचे से ज़रा सा ऊपर उठा करके रखना है ताकि ये अपनी जगह पे मूव कर सके, घूम सके और उसके बाद फेविक्विक की मदद से हम उसे चिपका देंगे। अब दोस्तों इस तरीके के पीवीसी पाइप के मैंने कुछ टुकड़े कट कर लिए हैं और यहाँ पे मैंने गोल निशान लगा दिया है और इसके ऊपर हम तीन निशान इस तरीके से लगा देंगे ताकि पीवीसी पाइप के ऊपर हमें बराबर बराबर निशान लगाने में आसानी रहे। और ठीक उसी उसी को माध्यम मान करके हम पीवीसी पाइप के ऊपर, सभी पीवीसी पाइप के ऊपर इस तरीके से निशान लगा देंगे और फिर स्केल की मदद से इसे इस तरीके से खींच लेंगे। तो सारे पीवीसी पाइप पे मैंने तीन तीन निशान लगा दिए हैं जो कि मैंने पेपर पेपर पे पहले से ही मार्किंग करके उसके माध्यम से मैंने पीवीसी पाइप पे निशान लगाया। अब दोस्तों इन सभी को हमें कट कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमने कट किया और यहाँ पे मैंने सारे पीवीसी पाइप को इस तरीके से कट कर लिया है। अब दोस्तों इसके ऊपर हमें इन सभी को सेट कर देना है और सेट कर देने से पहले यहाँ पे हम इस तरीके से कुछ शाफ्ट के नाप को शाफ्ट के नाप पे निशान लगा करके और कुछ इस तरीके से हमें सभी पे निशान लगा देना है और उसके बाद बीच में हम इस तरीके से निशान लगा देंगे और उसके बाद हमें इन सभी को वहाँ से कट कर देना है। तो ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमें लाइनिंग कर देनी है और लाइनिंग पर से हम कट कर देंगे। तो दोस्तों इसको करने का मकसद ये होगा कि ये आ, क्या करेगा कि जो हमारी जो गुलाल होती है उसको खींचने में मदद करेगा, इसलिए ये डिज़ाइन हमें देना ज़रूरी है, इस तरीके से कट करना ज़रूरी है, तभी वो तेज़ी से खींच पाएगा। और उसके बाद हम इसे इस तरीके से सबसे पहले इस पर बारी बारी से सरिया लेंगे अच्छे से। उसके बाद हमें एक लाइन से इसे फेविक्विक से चिपका देना है। तो चलो इन सभी को मैं फेविक्विक से चिपका दे रहा हूँ अच्छे से। और फेविक्विक से चिपका देने के बाद इसके शाफ्ट को बीच में हम अच्छे से मजबूत कर लेंगे ताकि इस पर अच्छी पकड़ बनी रहे। तो वहाँ पे मैंने ग्लूगन से ग्लू लगा दिया है। अब दोस्तों इसके ऊपर कुछ इस तरीके से पाइप लेकर के हमें इस तरीके से कटिंग कर दिया है पहले से ही इसका नाप लेकर के। और कटिंग कर देने के बाद यहाँ पर हम निशान लगा देंगे और फिर इस निशान को भी हमें कट कर देना है। तो चलो सबसे पहले मैं इसे कट कर दे रहा हूँ यहाँ पे। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने इसे कट कर दिया। अब इस पाइप को हम इसके ऊपर फिक्स कर देंगे। तो सबसे पहले हमें इसे फेविक्विक से चिपका लेना है और जिससे हमको एक सपोर्ट मिल जाएगा। उसके बाद हम इसे ग्लूगन की मदद से अच्छे से सील कर देंगे। तो फेविक्विक से चिपका देने के बाद यहाँ पे हम ग्लूगन की मदद से अच्छे से इसे सील कर देंगे ताकि कोई भी एयर लीकेज यहाँ पे न रहे।
और दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने इसे अच्छे से सील कर दिया है। अब यहाँ पे हम इसे सिल्वर पेंट से पेंट कर देंगे ताकि ये देखने में भी थोड़ा अच्छा हो जाए। और इसे सिल्वर पेंट से पेंट कर देने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये कुछ इस तरीके का लग रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अब दोस्तों इसको यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने तैयार कर लिया है। ग्लूगन की मदद से हमने इसका जो सेंटर है उसे मजबूत कर लिया है। साफ्ट की पकड़ इस पर अच्छे से मजबूत हो चुकी है। और दोस्तों इसको हम एक बार बैटरी से चला करके चेक कर लेंगे कि ये अच्छे से वर्क कर रहा है या नहीं। थोड़ा सा आप देख रहे हो ये डायल की तरह वर्क कर रहा है, लेकिन अगर आप इसे और बेहतर बनाओगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट वर्क करेगा। अब दोस्तों जो इसका दूसरा वाला जो हमने साइड कट किया था एसीपी बोर्ड का, उसके हमें सेंटर में इस तरीके से होल करके एक जो कोल्ड ड्रिंक की जो कैप होती है उसे हमें इस तरीके से लगा देना है और यहाँ पे हम इसे फेविक्विक से चिपका देंगे। और फेविक्विक से चिपका देने के बाद इसके भी सेंटर में हमें इस तरीके से होल कर देना है। यहाँ पे मैं आप लोगों को पास से दिखा दे रहा हूँ। कुछ इस तरीके से होल कर देने के बाद इसे भी हम एयर लॉक कर देंगे। यहाँ पे कोई भी एयर लीकेज नहीं रहनी चाहिए, तो इसलिए यहाँ पे मैं ग्लूगन के ग्लू से इसे लॉक कर दे रहा हूँ। और उसके बाद अब हमें इसे इसके ऊपर फिक्स कर देना है। तो इसे फिक्स कर देने करने के लिए सबसे पहले हम इसके ऊपर इसे अच्छे से बैठा लेंगे और उसके बाद इसे भी हम ग्लूगन की मदद से इसे अच्छे से फिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों मैंने इसके अंदर पहले से इतना जगह छोड़ रखी है ताकि ग्लूगन की जो गन है वो इसके अंदर चली जाए और आसानी से उसे फिक्स कर सके, वरना बाद में दिक्कत आती। और उसके बाद जो दूसरा वाला एरिया हमने इसे बनाया है, इसे भी हम इसे ऊपर से लगा करके इसे भी सबसे पहले हम फेविक्विक से इसे स्थिर कर देंगे एक जगह पे ताकि ये बार बार हिले नहीं। और उसके बाद हम इसे ग्लूगन की मदद से अच्छे से इसे एयर इसे एयर लीक को लॉक कर देंगे और यहाँ पे कोई भी एयर लीकेज नहीं रहेगी और ये अच्छे से मजबूत भी हो जाएगा। तो चलो अभी ये हमारा ऐसा कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे जो कोल्ड ड्रिंक की जो बोतल होती है उसे हमें ले लेना है और इसके पीछे हम एक होल कर देंगे और होल कर देने के बाद इसे हमें यहाँ पे लगा देना है। तो दोस्तों होल हमने इसलिए किया है ताकि हम अबीर को इसके अंदर डाल सके, जो गुलाल होती है उसको अंदर डाल सके। और दोस्तों यहाँ पर हमने एक ऑन ऑफ स्विच ले लिया है और ऑन ऑफ स्विच के साथ एक जो डीसी की जो इस तरीके की जो पिन होती है डीसी कनेक्टर, उसे हमने लगा दिया है ताकि हम इसे बैटरी कनेक्ट कर सके। तो इसे मैं 12 वोल्ट की बैटरी चलाने वाला हूँ, आप चाहो तो 24 वोल्ट की बैटरी से भी चला सकते हो क्योंकि 24 वोल्ट से भी चल जाता है ये मोटर। और उसके बाद हमें इसे कनेक्ट कर देना है। अब दोस्तों ये लगभग लगभग हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब सिर्फ हमें इसमें बोतल कनेक्ट करनी है और इसमें बैटरी कनेक्ट करना है, फिर हम इसे चलाने वाले हैं। तो दोस्तों अभी यहाँ पे मैं थोड़ा सा टेपिंग कर दे रहा हूँ ताकि जो इसका तार है वो अच्छे से अपनी जगह पे बना रहे, वो हिले नहीं ज़्यादा। और ये कुछ इस तरीके से हमने इसे कंप्लीट कर दिया है। अब दोस्तों जो इसके बोतल है इसे मैं यहाँ से कट कर दे रहा हूँ क्योंकि अबीर उसमें डालने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, छोटी जगह से अबीर ठीक से जा नहीं पा रहा है, तो हमने इसे कट करके बड़ा कर दिया। अभी हम इसके अंदर आसानी से अबीर को डाल पाएंगे।
तो ये चीज़ हमारा बन के कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अब दोस्तों हम इसकी टेस्टिंग करके देखते हैं कि ये वर्क कैसा कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो नीचे वाला है उसे हमने बनाया है जो बैटरी से चल रही है बारह वोल्ट की बैटरी से, और जो ऊपर वाला आप देख रहे हो ये इलेक्ट्रिक वाला ब्लोअर है। तो ठीक उसी को कॉपी करके हमने बैटरी से बनाने की कोशिश की है कि देखते हैं बैटरी से कितना पावरफुल चलता है, और दोनों में आप लोग को अंतर दिख ही रहा है कि कौन सा ज़्यादा बेस्ट है। आप थोड़े से यूज़ के लिए चाहो तो इसे बना सकते हो, वैसे मेरे ख्याल से इसे मत बनाना क्योंकि ये उतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं होगा। पैसा लगाने से अच्छा है कि आप 700-800 की blower machine आती है लोकल, जो कि आपको मार्केट में मिल जाएगी 700-800 की, आप उसे ही ले लेना, वही आपका सस्ता पड़ेगा और वही बेस्ट होगा और वही ज़्यादा देख रहे हो आप अच्छे से काम भी कर रहा है, इसीलिए मैं दोनों में आप लोग को अंतर दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों मेरा काम था केवल एक्सपेरिमेंट करके आप लोग को बताना, ताकि अगर आपके भी मन में इस तरीके का विचार आ रहा हो कि इसे एक बार बना के देखा जाए तो आप पहले इस वीडियो में देख लो कि ये कैसा काम करेगा। तो दोस्तों I hope कि आप लोग को ये वीडियो हमारा जरूर से अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।